नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Raftaar News और मैं हूं आपके साथ शहरी। बुलंदशहर खास बातचीत शिवसेना पार्टी के प्रत्याशी विधानसभा सड़सठ अनूपशहर रश्मि गोल्डी से editor in chief Waseem Ahmad Siddiqui के रश्मि गोल्ड के पति मनोज गोल्डी ने भाजपा पर निशाना साधते हुए कहा कि भाजपा वाले नकली हिंदू हैं, असली हिंदू तो शिवसेना वाले हैं। उत्तर प्रदेश में शिवसेना के बिना कोई सरकार नहीं बन सकी। रश्मि गोल्ड ने कहा कि मैं सिर्फ महिलाओं के सम्मान के लिए, सुरक्षा के लिए और विकास कार्य के लिए चुनाव मैदान में उतरी हूँ। मैं नेता नहीं बल्कि आप सबकी बहन हूँ और क्षेत्र में विकास कराने के लिए चुनाव मैदान में आई हूँ। और क्या कुछ कहा, देखिए इस खास खबर में।
उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव को लेकर सभी प्रत्याशियों ने अपनी अपनी कमर कस ली है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे बुलंदशहर के अनूपशहर सड़सठ विधानसभा पर शिवसेना पार्टी के प्रत्याशी से। जी हां, रश्मि गोल्डी यहां से शिवसेना ने अपने प्रत्याशी घोषित किए हैं। जानेंगे, समझेंगे किन किन मुद्दों को लेकर ये चुनावी मैदान में उतरी हैं। रश्मि गोल्डी जी, सबसे पहले Bharat Raftaar News चैनल में आपका स्वागत है। मेरा पहला सवाल होगा, आप महिला हैं, चुनावी मैदान में उतरी हैं, शिवसेना ने आपको यहाँ से प्रत्याशी बनाया है, तो आपका सबसे पहले अपन बैकग्राउंड बताइए, आप राजनीति में कब तक इतिहास रहा है, क्या करती हैं, कहाँ तक पढ़ी लिखी हैं, ये थोड़ा बताइए जनता को।
जी, मैंने आ, इंटर कर रखी है। मैं रश्मि सिंह गोल्डी, विधानसभा क्षेत्र अनूपशहर सड़सठ से शिवसेना शिवसेना से कार्य करता हूँ।
तो इससे पहले शिवसेना में रही हैं, किसी और पार्टी में भी रही हैं?
जी, मेरी शिवसेना ही में रही हूँ।
तो राजनीति में कब से आई आप?
पिछले कई वर्षों से मैं शिवसेना में ही का रहती हूँ।
अच्छा, एक बात बताइए, मैं ये जानना चाहूँगा, जो आपका जो राजनीति में आना एक अच्छी बात है, लेकिन राजनीति में चुनाव लड़ने का जो मन बनाया, क्या सोच के आपने चुनाव लड़ने का मन बनाया?
प्रदेश में हो रहे महिलाओं पे अत्याचार के को देखते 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 हुए मैं आ, महिला महिलाओं के की सुरक्षा के लिए आ, इस मैदान में उतरी हूँ।
मान लीजिए आप चुनाव जीतती हैं तो आपकी सबसे पहली प्राथमिकता क्या होगी?
महिलाओं का सम्मान करना, माता बहनों पे अत्याचार हो रहे उनके साथ खड़ खड़े रहना, चहुमुखी क्षेत्र का विकास करना। माँ गंगा पे गंदगी है, गंदगी हो रही है और उसका विकास करना, साफ सफाई रखना, और जो जो माँ गंगा के अंदर जो ना, गंदे नाले का पानी जा रहा है उसके उस पे सीवर लाइन, सीवर प्लांट का लाने बनवाने का बनवाने की कोशिश करूँगी।
जैसे कि आप अनूपशहर को छोटी काशी भी कहा जाता है, छोटी काशी के हिसाब से, तो वहाँ पर और क्या-क्या विकास कार्य करेंगी आप?
हॉस्पिटल सही नहीं है वहाँ पे और स्वास्थ्य सेवा सही नहीं है। बेरोज़गारी है उधर फैक्ट्री एरिया नहीं है। ये फैक्ट्री एरिया जैसे कि सिकंदराबाद खुर्जा की तर्ज पे फैक्ट्री लाने की कोशिश करूँगी युवाओं के लिए, बेरोज़गार के लिए रोज़गार दिलाऊँगी।
सिकंदराबाद और खुर्जा की तर्ज पर
ये थी मेरे साथ शिवसेना की अनूपशहर सड़सठ विधानसभा से गोल्डी रश्मि। इन्होंने साफ तौर से कहना है इनका कि मैं जो चुनावी मैदान में उतरी हूँ, सिर्फ मैं महिला हूँ, महिलाओं के सम्मान में, महिलाओं की सुरक्षा के लिए मैं चुनावी मैदान में उतरी हूँ। आज जो युवा बेरोजगार है उन्हें रोजगार दिलाने के लिए, अपने क्षेत्र को डेवलप कराने के लिए, इंडस्ट्री एरिया बनाने के लिए, स्वास्थ्य विभाग हो कि उसको अच्छी बेहतर बनाने के लिए, छोटी काशी को मंदिर की सफाई और अच्छी तरीके से स्वस्थ बनाने के लिए ये चुनावी मैदान में उतरी हैं। इनका साफ तौर से कहना ये भी है कि मेरे सामने जितने भी प्रतिद्वंदी होंगे मैं सबसे मुकाबला करूंगी, नया चेहरा हूं और लोगों से हाथ जोड़ के विनती करके वोट की अपील करूंगी। इनका साफ तौर पर मानना यह भी है कि मैं इस बार शिवसेना का परचम लहराकर अनूपशहर विधानसभा पर विधायक बनूंगी। मैं इसी क्रम में अनूपशहर सड़सठ विधानसभा से जो शिवसेना की पार्टी जो कैंडिडेट उतारी गई है रश्मि गोल्डी, मैं उनके पति से बात करूंगा कि वो क्या कहना चाहेंगे। अनूपशहर विधानसभा क्षेत्र में उनकी पत्नी चुनाव लड़ रही हैं, किन किन मुद्दों को लेकर वो चुनावी मैदान में उतरे हैं। सर, सबसे पहले मैं आपका नाम जानना चाहूँगा और Bharat Raftaar News चैनल में आपका स्वागत है।
सबसे आपको नमस्कार।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मनोज कुमार सिंह गोल्डी है और पूर्व में लोकसभा प्रत्याशी भी रहा हूँ बुलंदशहर से। अनूपशहर क्षेत्र की काफ़ी समस्याएं हैं। वहाँ पर जो हॉस्पिटल है उनकी हालत दयनीय है, वहाँ कोई सुविधा नहीं है। पैसा आता है, भारतीय जनता पार्टी के नेता सब खा जाते हैं। अनूपशहर के अंदर गंगा माई के नाम पर ये लोग ठगी कर रहे हैं, गंगा माई इनको माफ़ नहीं करेगी। वहाँ पे करोड़ों रुपए सीवर प्लांट के नाम पे आए और ये लोग बंदर बाट करके खा गए। तो वो गंगा माँ का जो पाप है, श्राप लगेगा। हम अनूपशहर से ही नहीं, हमारी जितनी सीट उत्तर प्रदेश में लड़ रहे हैं हम शिवसेना से, हम सभी सीट जीत कर आएंगे। और हमारा जो मकसद है, ये झूठे हिंदुत्व हिंदुत्व का जो नाटक करके जो चुनाव लड़ते हैं उसको रोकना है। असली हिंदू सम्राट हमारे बाला साहब ठाकरे थे, आज उनकी जयंती है।
आपको क्या लगता है जो भाजपा है जो हिंदुत्व की बात करती है वो सब नकली है? वो
सब नकली हैं, ये सब ढोंगी हैं, ढोकले चेहरे हैं। अगर आप बताइए, योगी जी से मैं पूछना चाहता हूँ कि अगर वो गोरखपुर से हैं, चुनाव क्यों लड़ रहे हैं? अगर राम भक्त हैं तो अयोध्या से लड़के दिखाएं, वो क्यों नहीं लड़ना चाहते वहाँ से? क्योंकि वो ढोंगी हैं, वहाँ की जनता उन्हें और भगवान राम उन्हें स्वीकार नहीं करेंगे, इसलिए वो गोरखपुर से लड़ना चाहते हैं विधानसभा चुनाव।
लड़ाई है उनके लिए वहाँ से, क्या नाम अयोध्या से, सब पता चलेगा। मोदी जी अगर गंगा के नाम में आरती करने भी जाते हैं तो उनके साथ पचास कैमरे साथ जाते हैं। कौन आस्था के विषय पे ढोंग कर रहे हैं? अगर देखिए वहाँ बद्रीनाथ गए थे, वहाँ भी जाके कैमरे के साथ ले गए, जहाँ के वहाँ के पंडाओं ने भी विरोध किया था। तो ये सब चीज़ ढोंग है इन लोगों का, और ये शिवसेना इस चीज़ को उजागर करेगी और जितने प्रत्याशी हैं उन्हें जिता के लाएंगे और आने वाले भविष्य में 2024 में हम केंद्र में सरकार भी बनाएंगे, जो इंटरनेशनल हमारी पार्टी हो जाएगी। बहुत धन्यवाद
जैसे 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 कि आप लोकसभा चुनाव भी लड़े, उसके बाद में ऐसा क्या विचार आपके मन में आया कि आपने अपनी पत्नी को चुनाव मैदान में उतराया, खुद नहीं उतरे?
जी। देखिए, महिलाओं पर जो हो रहे उत्तर प्रदेश में अत्याचार, महिला की पीड़ित पीड़ित जो पीड़ित महिला है, पीड़ित महिला है, उसकी जो दुख है उसे जो एक महिला ही समझ सकती है। इसलिए मैंने अपनी महिला को आगे किया, धर्मपत्नी को आगे किया कि आप लड़ो और जो महिलाओं पे हो रहे अत्याचार खिलाफ उसे आप जंग के तौर पे इस्तेमाल करके जनता महिलाओं को सम्मान दिलाओ और उनकी रक्षा करो। इसलिए अपनी महिला को मैं पत्नी, धर्मपत्नी को आगे लेके आया।
अब इस वक्त जो है मेरा लास्ट सवाल होगा कि इस चुनावी अखाड़े में आपके सामने जो होंगे भाजपा के दिग्गज नेता हैं, पूर्व विधायक हैं संजय शर्मा, तो यहाँ गठबंधन से यहाँ पर के के शर्मा हैं, तो यहीं कांग्रेस पार्टी से यहाँ पर जो पूर्व विधायक हैं गजेंद्र सिंह वो भी हैं। इतने बड़े दिग्गज नेताओं से किस तरह से आप मुकाबला कर पाओगे?
देखिए, ये तो एक अनूपशहर विधानसभा को मजाक बना के रख दिए हैं चौधरी गजेंद्र सिंह। दो दिन पहले लोकदल में शामिल हुए, फिर कांग्रेस में चले गए। ये तो सब उनका कोई वैल्यू नहीं है। जनता ये सब समझती है, नाटक कर रहे हैं ये लोग। ये तो अपनी मलाई खाने के मूड में रहते हैं, जनता को बेवकूफ़ समझ रखा है क्या? संजय शर्मा जी पूरे पाँच साल क्षेत्र में गए नहीं, आप गांव में जाके मिलिए लोगों से, आपको बताएंगे कि पूरे पाँच साल उन्होंने केवल कोठियों में बैठ के गुजारे हैं, मौज मस्ती की है, जनता का पैसा खाया उन्होंने। तो ये हाल है ये। और रही के के शर्मा जी की बात, एनसीपी से जो गठबंधन से है, तो उनका कोई वैल्यू नहीं है, उन्हें कोई जानता नहीं है वहाँ पे। और जनता ऐसे आदमी वोट क्यों करेगी जो अनूपशहर में एमएलए हो और बैठा हो दिल्ली में और बॉम्बे में जाके, तो ऐसे एसी वाले कमरे में बैठने वालों को वोट नहीं करेगी जनता। जनता सब जानती है।
क्षेत्रीय जनता का, हर जनता का ये सवाल होता है कि नेता चुनावी जब मुद्दे होते हैं, चुनाव से पहले बड़े बड़े वादे करते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन उसके बाद चुनाव जीतने के बाद सब कुछ भूल जाते हैं। तो इस मामले में आप क्या कहेंगे?
देखिए, जो नेता ऐसे हैं, जनता सही कहती है, जीतने वाले नेता करते हैं, लेकिन हमारे, हम और हमारे जो प्रत्याशी हैं शिवसेना से, वो ऐसा नहीं करेंगे। 2019 में हमने भी लोकसभा लड़ा, उसके बाद हम शांति से नहीं बैठे, लोगों के बीच में रहे हैं, सेवा की है। और आने वाले टाइम में हमारी जो शिवसेना प्रत्याशी जीत के आएंगी, वो परमानेंट लोगों के बीच में सेवा करेंगी। ये हम आपसे वादा करते हैं और जनता से भी वादा करते हैं।
ये तो मेरे साथ अनूपशहर विधानसभा शिवसेना पार्टी से रश्मि गोल्डी के पति, इन्होंने साफ तौर पर कहना है कि मैंने अपनी पत्नी को सिर्फ चुनावी मैदान में इसलिए उतारा है कि महिलाओं की समस्याओं के लिए महिलाओं को सशक्तिकरण मजबूत बनाने के लिए मेरी पत्नी जो यहाँ पर काम करेंगी। और अगर हम विकास की बात करें तो विकास के नाम पर इन्होंने साफ तौर पर भाजपा सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि जो भाजपा सरकार है वो नकली हिंदू है, हिंदुत्व के नाम पर लोगों का मजाक बना रही है। योगी आदित्यनाथ अगर वाकई सच्ची हिंदूवादी हैं तो राम की नगरी से चुनाव क्यों नहीं लड़ रहे, क्यों वो गोरखपुर से चुनाव लड़ रहे हैं? मैं अपने सहयोगी मौसम अली खान के साथ वसीम सिद्दीकी, Bharat Raftaar News.
सैला ब्यूटी जोन, हमारे यहाँ bridal makeup, H D, three D, silicone air brush makeup, baby brown nails art आदि किए जाते हैं। Hair chemical smoothening, remoulding, keratin जैसे बोटॉक्स भी सभी केमिकल वर्क हेयर स्पेशलिस्ट द्वारा किए जाते हैं। सभी तरह के कलर, ग्लोबल हाईलाइट और air lock nails home service के लिए 5000 तक की सर्विस कराना कंपलसरी है। नॉर्मल फेशियल से एडवांस फेशियल तक सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं।